Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
अगर फ्रेंड्स आपके पास Realme का Narzo 60 Pro है तो मैं इस वीडियो के अंदर आज आपको बताऊंगा इसी फोन के top 55 plus tips and tricks और कुछ हिडन फीचर जिनका यूज करके इस फोन को शॉर्टकट तरीके से आप यूज कर पाओगे। ऐसे ऐसे अमेजिंग फीचर मैंने इस वीडियो के अंदर आपको बताए हुए हैं जिनको आपको जरूर से यूज करना है। अगर यूज करते हैं आप Realme का Narzo 60 Pro तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस फोन के अमेजिंग हिडन फीचरों के बारे में। इस फोन की स्क्रीन को आप डबल टैप करके लॉक कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करने के लिए स्क्रीन पर प्रेस एंड होल्ड कीजिए, साइड कीजिए, मोर देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक कीजिए एंड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है डबल टैप टू लॉक। इस फीचर को ऑन करने पर अब आप स्क्रीन को डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन लॉक हो जाएगा। इस फोन की स्क्रीन को आप डबल टैप करके ऑन भी कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको फिर से स्क्रीन पर प्रेस एंड होल्ड करना है। साइड करने के बाद मोर ऑप्शन पर जाइए और यहाँ से स्क्रॉल डाउन कीजिए। Double tap to back off turn off screen का एक फीचर मिल जाएगा, इसको आप ऑन कर लीजिए। आप स्क्रीन को डबल टैप करेंगे तो लॉक हो जाएगा, डबल टैप करेंगे अब आपका स्क्रीन ऑन हो जाएगा। आप इस फोन की स्क्रीन पर दो ऐप्स को एक साथ यूज कर सकते हो, जिसके लिए पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कीजिए और यहाँ पर आने के बाद आपको थ्री फिंगर से अप कर देना है। अप करने पर यह आपका ऊपर स्प्लिट स्क्रीन में ऑन हो जाता है। अब नीचे की ओर किसी भी दूसरे ऐप्स को आप ओपन करा सकते हो कुछ इस तरह से। तो दो ऐप्स आपके सेम एक साथ यहाँ पे यूज हो जाते हैं। अगर चाहें तो ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर भी आप कर सकते हैं, जिसके लिए आप इस आइकन पर क्लिक कीजिए और यहाँ स्विच कर दीजिए। तो आप ऊपर वाले को नीचे कर सकते हैं, नीचे वाले को ऊपर कर पाएंगे। एंड यहाँ पे आप चाहते हैं किसी एक ऐप्स को ज्यादा एरिया में यूज करना तो यहाँ क्लिक करके आप वो भी कर सकते हो। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप इस फोन में स्प्लिट स्क्रीन का भी यूज कर पाएंगे। इस फोन में आपको फ्लोटिंग विंडो का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। किसी भी ऐप्स को फ्लोटिंग विंडो में लाने के लिए पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कीजिए, रीसेंट बटन को प्रेस कीजिए, यहाँ देखने को मिलेंगे थ्री डॉट इन पर क्लिक करना है या देखने को मिल जाता है फ्लोटिंग विंडो, इस पर क्लिक करके आप इसको फ्लोटिंग विंडो में ला सकते हो। ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप बैकग्राउंड के अंदर कोई भी दूसरे ऐप्स को भी यूज कर पाओगे कुछ इस तरह से। तो ये आपका पॉपअप में दिखाई देगा कुछ इस तरह से। तो किसी भी ऐप्स को यूज करना चाहें तो आप कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप इसको रिसाइज भी कर सकते हो, जिसके लिए आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका कुछ इस एरिया में देखने को मिलेगा। या क्लोज करके यहाँ से क्लिक करेंगे तो क्लोज हो जाएगा और इस आइकन पर क्लिक करके आप इसको फुल स्क्रीन में ला सकते हो। तो यहाँ पे आप चाहें तो इसको पॉपअप में भी डाल सकते हो, जिसके लिए आप यहाँ साइड पर क्लिक कर दीजिए तो आपका ये पॉपअप में चला जाएगा कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे आप पॉपअप में भी इसको डाल सकते हो। कुछ भी बैकग्राउंड में ऐप्स को आपको डालना है तो इस तरह से आप फ्लोटिंग विंडो का यहाँ पे यूज कर सकते हो। ये काफी यूजफुल फीचर हो जाता है। इस फोन में आप सात अलग अलग तरह से स्क्रीनशॉट को बना सकते हो। थ्री फिंगर से डाउन करेंगे स्क्रीनशॉट आ जाएगा। एंड यहाँ पे अगर आप चाहते हो लॉन्ग स्क्रीनशॉट को लेना तो आप उसको भी बना सकते हो। लॉन्ग स्क्रीनशॉट एरिया में जाने के बाद आपको थ्री फिंगर से डाउन करना है, स्क्रॉल देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक करके आप इसको लॉन्ग कर सकते हो। ये ऑटोमेटिकली स्क्रॉल होता है, आप अपने हिसाब से स्क्रॉल करके भी इसको लॉन्ग कर सकते हैं। एंड यहाँ डन करेंगे तो ये सेव हो जाएगा। इसके अलावा आप अपनी एरिया के हिसाब से स्क्रीनशॉट इस फोन में बहुत आसानी से बना सकते हो, जिसके लिए क्या करना है आपको इस, इस आपकी जो स्क्रीन है इस पर आपको थ्री फिंगर से होल्ड रखना है। अब आपको एरिया सेलेक्ट करना है जिस एरिया का आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो। अब जैसे कि हमें केवल इस एरिया का चाहिए तो हम इस तरह से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली यहाँ पे आपको कुछ एडिट ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे ब्लर कर सकते हैं किसी भी चीज को। एंड यहाँ पे कुछ भी बाद में क्रॉप वगैरह करना है तो वो भी ऑप्शन रहता है। एंड यहाँ क्लिक करके सेव कर सकते हैं, यहाँ क्लिक करके डायरेक्ट शेयर भी आप कर सकते हो। यहाँ पर आप गोल टाइप स्क्रीनशॉट भी इस फोन के अंदर बना सकते हो, जिसके लिए स्क्रीन पर आप, आपको फिर से थ्री फिंगर से होल्ड करके रखना होगा।
इस बीच वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए। अब जिस साइड का आपको गोल टाइप स्क्रीनशॉट बनाना है वो आप इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर भी आप एडिट ऑप्शन मिल जाएंगे, वो भी आप सेलेक्ट कर पाओगे। यानी यहाँ पे क्लिक करके आप इसको सेव कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने एरिया के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो जितना आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो। इसके लिए स्क्रीन पर फिर से आपको थ्री फिंगर से होल्ड करके रखना होगा, इस ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए। अब जिस एरिया का आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं वो आप कुछ इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये काफी यूनिक फीचर आपको इस फोन के अंदर मिल जाते हैं स्क्रीनशॉट के, जो कि आप यूज कर पाओगे। एंड यहाँ पे इस फोन में आपको स्मार्ट स्लाइड बार देखने को मिलता है, इसको ओपन करेंगे तब भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा स्क्रीनशॉट। इस पर क्लिक करके भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को बना सकते हो। एंड आपका जो कंट्रोल पैनल है आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर भी आपको स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करके भी डायरेक्ट स्क्रीनशॉट इस फोन के अंदर बना पाओगे। तो एक काफी यूजफुल फीचर स्क्रीनशॉट के इस फोन में आपको मिल जाते हैं। जब आप इस फोन का जो रीसेंट बटन है इसको प्रेस करते हैं तो यहाँ पे जो भी ऐप्स आपके देखने को मिल रहे हैं इनका कंटेंट शो होता है। आप चाहें तो इस कंटेंट को हाइड कर सकते हैं। जैसे कोई वीडियो वगैरह आपकी बैकग्राउंड प्ले है, जब भी कोई रीसेंट बटन को प्रेस करेगा तो वो कंटेंट शो हो जाता है। आप चाहें तो उसको हाइड कर सकेंगे, जिसके लिए आप थ्री डॉट पर क्लिक करके देखने को मिल जाएगा हाइड कंटेंट। इस पर क्लिक कर दीजिए तो इसका कंटेंट क्या है वो आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो ये काफी यूजफुल हो जाता है। एंड यहाँ पे आपको रैम का सेक्शन भी देखने को मिलेगा। जैसे कि आप चाहते हो बैकग्राउंड में कितनी रैम आपकी यूज हो रही है वो पता चले तो आप उसको भी चालू कर सकते हो, जिसके लिए आप यहाँ थ्री डॉट पर जाइए, मैनेज पर क्लिक कीजिए, देखने को मिलेगा डिस्प्ले रैम इन्फॉर्मेशन, इसको ऑन कर लीजिए। अब रीसेंट बटन को प्रेस करने पे आपको कितना रैम यहाँ पे यूज हो रहा है और कितना स्पेस है वो देख सकते हो। तो ये काफी यूजफुल हो जाता है। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्क्रीन रिलेटेड काफी अमेजिंग फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आप लॉक स्क्रीन पे अपनी फ्लैश लाइट को ऑन करा सकते हैं, ओ स्वाइप करेंगे कैमरे ऐप्स को ओपन कर सकते हैं, लॉक स्क्रीन पर ही आप गाने को प्ले कर सकते हैं वो भी अपनी स्क्रीन को विदाउट अनलॉक किए हुए। तो इन सब फीचर को ऑन करने के लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना है, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग, इस पर क्लिक कीजिए, यहाँ देखने को मिलेगा जेस्चर एंड मोशन, इस ऑप्शन पर क्लिक करके सारी कंडीशन के लिए आप परमिशन दे देंगे, स्क्रीन ऑफ जेस्चर पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको अलग-अलग तरीके के फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि ओ ड्रॉ करने पर आपका कैमरा ऐप्स ओपन होना, तो इसको आप ऑन कर लीजिए। अब लॉक स्क्रीन होने पर आप जैसे ही स्क्रीन पर ओ स्वाइप करेंगे आपका कैमरा ऐप्स डायरेक्टली ओपन हो जाता है। इस तरह से कैमरा ऐप्स को ओपन करा सकते हो। एंड यहाँ पे आपको बी स्वाइप करना है तो आपका फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगा, जिसके लिए आप इस फीचर को ऑन कर लीजिए। अब स्क्रीन ऑफ होने पर आप बी स्वाइप करेंगे, आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। इसके अलावा और भी फीचर आपको मिल जाएंगे यहाँ पर। तो यहाँ पे जैसे कि आपको म्यूजिक वगैरह प्ले करना है तो इस फीचर को ऑन कर लीजिए। अब आप लॉक स्क्रीन पे गाना चलाना चाहते हो तो टू फिंगर से डाउन कीजिए, गाना प्ले हो जाएगा। गाने को नेक्स्ट करने के लिए इस तरह से क्लिक करके आप गाने को नेक्स्ट कर सकते हो। गाने को प्रीव्यू करना है तो इस तरह से क्लिक करके आप गाने को प्रीव्यू भी कर सकते हो। तो ये काफी यूनिक फीचर हो जाते हैं जो कि डायरेक्टली आप लॉक स्क्रीन पर कंट्रोल कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको और भी फीचर ऐसे मिल जाते हैं जिनको आप लॉक स्क्रीन पर लगा सकते हो अपने हिसाब से, जिसके लिए आपको ड्रॉ ए का एक ऑप्शन मिलेगा, जिसको ऑन कर लीजिए एंड गॉट it पर क्लिक कीजिए। अब इस साइड जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर तीन ऑप्शन अलग-अलग मिल जाएंगे, जैसे कि अनलॉक कर सकते हो स्क्रीन ए टाइप करने पर और किसी को डायरेक्ट कॉल भी लगा सकते हो, तो यहाँ पे वो भी फीचर मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप चाहते हो किसी भी फेवरेट ऐप्स वगैरह को सेट करना तो इसके लिए आप ओपन एन ऐप्स पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ से किसी भी ऐप्स को आप सेलेक्ट कर सकते हो।
जो भी आप डायरेक्ट अपनी स्क्रीन से एक्सेस करना चाहते हो। तो जैसे कि हमने पहले प्ले स्टोर को सेलेक्ट किया है, लॉक स्क्रीन पर जब हम ए स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे हमारा डायरेक्टली प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। तो देख सकते हो कुछ इस तरह से ये आपके एक्सेस हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको अलग अलग फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि ड्रॉ एम पर भी आप किसी को सेलेक्ट कर सकते हो एंड डब्ल्यू पर भी किसी को सेलेक्ट कर सकते हो। तो अपने हिसाब से इन जेस्चर को आप सेट कर पाओगे। एंड यहाँ पे आपको कुछ और भी फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि ए आई जेस्चर, ये काफी यूजफुल फीचर है। फ्रेंड जैसे कि आप किसी भी कॉल वगैरह को आंसर करना चाहते हो तो यहाँ पे काफी यूनिक फीचर ये आपको दिया गया है। किसी कॉल को आंसर करने के लिए पहले तो आपको ये फीचर ऑन करना होगा। अब आंसर करने के लिए सिंपल आपको इस तरह से क्लिक करना होगा, कॉल आंसर हो जाएगी। कॉल को रिजेक्ट करना चाहते हो तो ये सब फीचर आपको मिल जाएंगे, यहाँ से आप क्लिक करके इनको देख सकते हो यानी इसका यूज कर सकते हो। इस फोन में आपको राइज टू वेब का फीचर मिल जाता है। जैसे आप फोन को पिकअप करेंगे ऑटोमेटिकली फोन की स्क्रीन ऑन हो जाएगी। इस फीचर को ऑन करने के लिए फोन की सेटिंग में जाइए, स्क्रॉल डाउन करने पर आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। इसके बाद जेस्चर एंड मोशन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आने के बाद आपको राइज टू वेब का फीचर मिल जाता है। इसको ऑन करेंगे तो स्क्रीन आपका कुछ इस तरह से ऑन हो जाएगा, जैसे कि आप फोन को रखा हुआ है और इसको पिकअप करेंगे, इसको पिकअप करते ही आपकी फोन की स्क्रीन इस तरह से ऑन हो जाएगी। तो यहाँ पे आके आप इस फीचर का यूज कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको lift to ear to answer call का फीचर मिल जाता है। इसको ऑन करने पे आप कॉल को स्मार्ट कर सकते हो। अब जैसे कि आपके फोन में ये वाला फीचर ऑन है तो कॉल आते समय आपको क्या करना है, डायरेक्टली रिंग होते फोन कान की ओर ले जाना है, कॉल आपकी ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी। तो यहाँ से अगर आपको ये फीचर चालू करना है तो आके कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको auto switch to ear receive का फीचर मिलेगा। इसको ऑन करने पर भी आप अपने फोन की जो कॉल है उसको और भी स्मार्ट कर सकते हो। जैसे कि आपके किसी नंबर से बात हो रही है, बात होते होते जैसे अपने फोन को आप अपने कान को ले जाएंगे हैंड फ्री स्पीकर से ही, तो ऑटोमेटिकली जो कान वाला रिसीवर रहता है इसमें आवाज आना शुरू हो जाती है। एंड यहाँ पे स्क्रॉल करने पे आपको देखने को मिल जाएगा flip to mute incoming calls का। इस फीचर को ऑन कर लीजिए। अगर आपके फोन पे कोई भी कॉल वगैरह आती है उसको म्यूट करना चाहते हो तो फोन को फ्लिप कर लीजिए, आपकी कॉल ऑटोमेटिकली म्यूट हो जाएगी। तो यहाँ से इन फीचर का बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको ये फीचर आपके स्मार्ट कॉल के अंदर काम आते हैं। इस फोन में आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं, चाहे तो आप इन्हें हाइड करके इस फोन में जेस्चर नेविगेशन को सेट कर पाएंगे। इसको सेट करने के लिए फोन की सेटिंग में चले जाइए, यहाँ से स्क्रॉल डाउन कीजिए, ये देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग। इस पर क्लिक करके आपको सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक करना है एंड जेस्चर के लिए सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे कुछ यूनिक भी फीचर मिल जाते हैं जो कि जेस्चर की मदद से आप यूज कर पाएंगे। तो इसको ऑन करने के बाद आपको यहाँ स्विच टू प्रीव्यू ऐप्स के लिए ऑन कर लेना है। आप किसी भी ऐप्स को बहुत आसानी से एक्सेस कर सकते हो। अब जैसे कि आप यहाँ पे सेटिंग में थे, सेटिंग से पहले अगर मान लीजिए आप यहाँ पे प्ले स्टोर का यूज कर रहे थे, अब जैसे कि पीछे वाले बैकग्राउंड ऐप्स के लिए आप जाना चाहते हो तो यहाँ इस तरह से क्लिक करके आप स्विच कर सकते हैं। अगर आपने इस फीचर को ऑन करके रखा है तो किसी भी ऐप्स के अंदर जाने के लिए इस तरह स्विच कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो जेस्चर की मदद से आप इसका यूज कर पाएंगे। एंड यहाँ पे आपको एक लाइन देखने को मिलती है, चाहे तो आप इसको भी हाइड कर सकते हैं, जिसके लिए इस फीचर को ऑन कीजिए। एंड यहाँ पे आप चाहते हो बैक बटन को प्रेस करते हुए समय आपका फोन वाइब्रेट भी होना चाहिए, तो इस फीचर को ऑन करके आप वो भी कर सकोगे। तो ये काफी यूजफुल हो जाते हैं। एंड यहाँ पे एक स्टेप जब वापस आते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है वन हैंडेड मोड। इस फीचर को यहाँ से आप जब क्लिक करेंगे तो इस फोन को बहुत आसानी से वन हैंडेड मोड के लिए यूज कर सकते हैं। तो पहले इसको ऑन कर लीजिए। अब किसी भी ऐप्स को वन हैंडेड मोड पे लाने के लिए तो इस तरह से आपको क्लिक करना होगा।
आपका फोन वन हैंडेड मोड पे ऑन हो जाता है। अब यहाँ पे इसलिए नहीं कि सेटिंग में चलिए हम किसी और ऐप्स के अंदर यूज कर लेते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे आ गए हैं मैसेंजर में। वन हैंडेड मोड पे लाने के लिए कुछ इस तरह से आप क्लिक कर लीजिए, आपका फोन वन हैंडेड मोड के लिए ऑन हो जाएगा। तो ये काफी यूजफुल फीचर हो जाता है। एंड इसको फुल स्क्रीन में करने के लिए ब्लैंक एरिया में क्लिक करके आप इसको फुल स्क्रीन में ला सकते हो। आप इस फोन की स्क्रीन को काफी अच्छे से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी आप जो ऐप्स के आइकन देखने को मिल रहे हैं इसका आप शेप चेंज कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप जो स्क्रीन आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे आपको काफी अच्छे अच्छे कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाएंगे। आइकन्स वगैरह रिसाइज करना है, यहाँ पे जो आपको टेक्स्ट देखने को मिल रहा है इसका भी आप रिसाइज कर सकते हो। इसके लिए स्क्रीन पर आप प्रेस एंड होल्ड करके रखिए, आइकन्स पर जाइए, यहाँ पे आपको तीन अलग-अलग ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, इनको आप सेलेक्ट कर सकते हो, नहीं तो आप नया शेप बना सकते हो अपने हिसाब से जो भी ऐप्स का आप रखना चाहते हो। तो इसके लिए आप कस्टम पर पहले क्लिक करेंगे, आपको अलग-अलग शेप देखने को मिल जाएंगे जो कि आइकन्स के अंदर आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो जो भी शेप आपको अच्छा लगता है उसको सेलेक्ट कर सकते हो। एंड बैकग्राउंड कितना रखना चाहते हो उस ऐप्स का वो भी सेलेक्ट कर पाओगे, यहाँ पे वो भी ऑप्शन रहेंगे तो इसको भी आप सेलेक्ट कर पाओगे। एंड यहाँ पे आइकन का साइज भी आप रिसाइज कर सकते हो। यहाँ पे टेक्स्ट वगैरह आपको रिसाइज करना है तो यहाँ पे आपको नेम का भी जो ऑप्शन है वो देखने को मिलेगा, तो आप इस पर क्लिक करके इसको भी आप रिसाइज कर सकते हो। इसके अलावा आपको यहाँ से वापस आना है, देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर ट्रांजैक्शन, इस पर क्लिक करके आप अपने स्क्रीन के लिए कुछ ट्रांजैक्शन इस तरह से लगा सकते हो जो कि काफी यूनिक है। तो यहाँ पे आपकी स्क्रीन काफी अच्छे से दिखने वाली है अगर आप ट्रांजैक्शन का यूज करते हैं। तो अपनी स्क्रीन को यूनिक बनाने के लिए आपको ट्रांजैक्शन का यूज करना है। जब आप पेज को चेंज करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको ट्रांजैक्शन देखने को मिल जाएंगे जो कि काफी यूनिक बनाते हैं फोन की स्क्रीन के लिए। आपका जो कंट्रोल पैनल देख रहे हैं यहाँ पे आपको जो कंट्रोल देखने को मिल रहा है इनका जो कलर है आप उसको बदल सकते हो एंड यहाँ पे इसका भी आप शेप चेंज कर सकते हो, जिसके लिए आपको सेटिंग में जाना होगा। यहाँ से देखने को मिलेगा वॉलपेपर एंड स्टाइल, इस पर क्लिक कीजिए, कलर्स पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप चाहें तो कलर चेंज कर सकते हैं, इस तरह से क्लिक करके आप देखोगे आपका कलर चेंज हो चुका है। इसके अलावा आप इसका शेप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, जिसके लिए आपको क्विक सेटिंग पर क्लिक करना होगा। एंड यहाँ पे आपको अलग-अलग शेप देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि हमने इसको सेलेक्ट किया। अब इसको सेलेक्ट करने पर कुछ इस तरह से यहाँ पे शेप आप देख पाओगे। तो जिस शेप में आप अपने कंट्रोल को देखना चाहते हो वो सेलेक्ट कर सकते हो एंड अपने हिसाब से कलर को भी आप रख सकते हो। इस फोन के अंदर आपको नेट स्पीड मीटर देखने को मिलता है, जिसको लगाने के बाद आपके फोन में क्या नेट स्पीड आएगी वो जान सकते हो। तो इसको ऑन करने के लिए फोन की सेटिंग में जाइए, यहाँ से स्क्रॉल डाउन कीजिए, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पर आपको क्लिक करना है। यहाँ स्टेटस बार पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको real time network speed on कर देना है। अब आपके फोन में क्या नेट स्पीड आएगी वो आप अपने स्टेटस बार में देख सकते हो। एंड यहाँ पे आपको जो बैटरी स्टाइल देखने को मिल रही है, आप चाहें तो इसको भी बदल सकते हो, जिसके लिए आपको यहाँ देखने को मिल जाता है बैटरी स्टाइल। तीन अलग-अलग स्टाइल में आप अपनी बैटरी परसेंटेज को दिखा सकते हो। तो जैसे कि वर्टिकल एंड लूप, लूप के लिए सेलेक्ट करने पर कुछ इस तरह से बैटरी यहाँ पे स्टाइल आपको मिल जाएगी। तो अलग-अलग स्टाइल को भी आप यहाँ पे शो करा सकते हो। एंड यहाँ पे चाहे तो आप इस स्टाइल को भी बंद कर सकते हो, यहाँ पे केवल आइकन देखने को मिलेगा तो बैटरी परसेंटेज अनहाइड हो जाती है, मतलब हाइड हो जाती है। तो इसको सेलेक्ट अपने हिसाब से करके रख सकते हो। इस फोन के अंदर आपको डुअल ऐप्स का सपोर्ट देखने को मिलता है। किसी भी ऐप्स का डुअल ऐप बनाना चाहते हो तो फोन की सेटिंग में चले जाइए, यहाँ से स्क्रॉल कीजिए, ऐप्स पर क्लिक करके आपको यहाँ देखने को मिल जाता है ऐप क्लोनर। इस पर क्लिक करेंगे तो जिसका भी आपको क्लोन करना है उस ऐप्स पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप उसका रीनेम कर सकते हो। जैसे कि फेसबुक फेसबुक नाम से देखने को मिलेगा तो यहाँ क्लिक करके चाहे तो अपना नाम डाल सकते हैं। इसको सेव कर दीजिए तो आपके नाम से आपकी फेसबुक आपके डेस्कटॉप पर देखने को मिल जाएगी। जैसे कि फेसबुक ओरिजिनल ये है, जो क्लोन किया है फेसबुक को यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे अपने नाम से भी इसको आप दिखा पाएंगे। इस फोन के अंदर आपको स्मार्ट स्लाइड बार देखने को मिलता है, जो कि इस तरह से ओपन कराने पे कुछ ऐप्स आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे अपने फेवरेट ऐप्स को आप लगा सकते हो, जो कि क्लिक करने पे कुछ फ्लोटिंग विंडो में ऑन हो गए। तो यहाँ पे आप किसी भी ऐप्स को यूज करना चाहते हैं फ्लोटिंग विंडो के लिए तो आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है तो अपने फ्लो अपने स्मार्ट स्लाइड बार को ऑन कीजिए एंड एडिट पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐप्स देखने को मिल रहे हैं। जो भी आपका फेवरेट ऐप्स रहता हो जिसका आप ज़्यादा यूज करते हैं उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं एंड यहाँ से किसी भी ऐप्स को रिमूव भी कर सकते हैं इस तरह से क्लिक करने पर। तो ये भी आपको सेलेक्ट करके अच्छा लगे उसको आप सेलेक्ट करके रख लीजिए एंड यहाँ पे डन कीजिए। तो यहाँ पे आपने जो भी सेलेक्ट किया है वो आपका डायरेक्टली ओपन हो जाएगा एंड यहाँ फ्लोटिंग विंडो में भी ऑन हो जाएगा। तो जो सपोर्ट होगा फ्लोटिंग विंडो में ऑन होगा और जो सपोर्टेड नहीं होगा फ्लोटिंग विंडो के लिए वो डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आप सेलेक्ट करके रख सकते हो। इस फोन में आपको किड्स मोड का सपोर्ट देखने को मिलता है, जिसका यूज करके आप इस फोन को काफी सिक्योर भी कर सकते हैं। जैसे कि आपके फोन में किड्स मतलब आपके घर में कोई किड्स वगैरह हैं तो आप यहाँ पर किड्स मोड का यूज कर पाएंगे, जिसके लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना है, यहाँ से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने पर आप देखोगे यहाँ पे स्पेशल फीचर, इस पर क्लिक करके आपको देखने को मिल जाएगा किड्स स्पेस। इस पर क्लिक कीजिए, एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए, गेट स्टार्टेड पर जाइए और सेटिंग में आप कोई पासवर्ड वगैरह सेट कर सकते हैं, जो कि आपका फोन का पासवर्ड वगैरह होगा। यहाँ पे आप टाइमर सेट कर सकते हैं किस टाइम तक आपका किड्स मोड ऑन रहे, तो आपको सेलेक्ट कर पाओगे। एंड यहाँ पे अपना टाइमर डाल सकते हो, यहाँ पे काफी अच्छे से कस्टमाइजेशन आपको मिल जाएंगे, जो कि यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर ही आपको देखने को मिल जाता है सिंपल मोड। इस पर क्लिक करके आपके फोन का क्या हुआ, जो भी सिंपल मोड में आप डालते हैं इस फोन को, तो जो भी आपके फेवरेट ऐप्स रहते हैं जिनका आप ज़्यादा यूज करते हैं वो सभी आपकी होम स्क्रीन पे बड़े बड़े आइकन्स में आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल मोड का आप चाहें तो यूज कर सकते हैं। एंड यहाँ पर ही आपको देखने को मिल जाता है क्विक रिटर्न। इस पर क्लिक करके आप किसी भी ऐप्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे आप चाहें तो किसी भी ऐप्स को क्विक रिटर्न में ला सकते हैं। यहाँ पे एक ऐप सेलेक्टेड है आपको क्लॉक्स, तो यहाँ पे आप कुछ इस तरह से क्लिक करने पर उसको क्विक रिटर्न में डाल सकते हैं, जो कि यहाँ स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे। जब आप इस फोन का power button press and hold करके रखते हैं तो यहाँ पे आपका गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाता है। अगर चाहें तो इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं, इसकी जगह आप पावर मेन्यू को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको फोन की सेटिंग में जाकर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने पर आपको देखने को मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग, यहाँ क्लिक कर लेना है। पावर बटन के लिए आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर क्लिक करके आपको पावर मेन्यू के लिए सेलेक्ट करके रखना है। अब आपके फोन का power button press and hold किया जाएगा तो यहाँ पे आपको पावर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरह से चाहें तो आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। इस फोन के अंदर आपको बाय डिफॉल्ट फीचर मिल जाता है फोटो एंड वीडियो को हाइड करने का। इसको हाइड करने के लिए अपने ऐप्स ओपन कीजिए, फोन की जो गैलरी है फोटो नाम से इसको आप ओपन कीजिए। इसको ओपन करने के बाद यहाँ तीन ऑप्शन आपको अलग अलग देखने को मिलेंगे। किसी पर एक बार आप प्रेस एंड होल्ड करके रखिए। अगर आपका प्राइवेसी पासवर्ड सेट किया हुआ है पहले से तो आप उसको डाल सकते हैं, नहीं किया है तो सिंपल आप डाल के यहाँ पे सिक्योर कर सकते हैं। तो ये आपका वही लॉक रहता है जो आप ऐप लॉक सेट करके रखते हैं। इसके बाद प्लस के आइकन पर जाने के बाद आप उस फोटो एंड वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हैं जो आप हाइड करना चाहते हैं। एंड यहाँ पे आपको क्लिक कर देना तो ये आपका हाइड हो जाएगा। आप चाहें तो किसी फोल्डर्स में जाके आप किसी भी अपने फोटो एंड वीडियो को आप सेलेक्ट कर सकते हो, जिसके लिए आप एल्बम पर क्लिक कीजिए, उस फोल्डर के अंदर जाइए जिसमें से फोटो हाइड करना है। अब जैसे कि मुझे ये हाइड करना है, इसके लिए मैं आपको इस पर प्रेस एंड होल्ड करूंगा एंड मल्टीपल सेलेक्ट भी आप कर सकते हो। यहाँ हाइड क्लिक हाइड के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको डायरेक्टली आप हाइड कर सकते हो। इसको एक्सेस करने के लिए तीनों में से किसी पर आप प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे तो यहाँ पे जो प्राइवेसी लॉक है वो आपका आ जाएगा, उसको डाल के आप इनको एक्सेस कर सकते हो। इस फोन में आपको बैटरी हेल्थ का भी फीचर मिल जाता है जो कि केवल आईफोन में मिलता था अब तक, अब इस फोन में भी आपको दिया गया है। जिसके लिए आपको जाना है तो फोन की सेटिंग में जाइए, बैटरी हेल्थ चेक करने के लिए आपको यहाँ पे बैटरी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक करना है। एंड यहाँ से स्क्रॉल करने पे बैटरी हेल्थ आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो बैटरी हेल्थ कितनी है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो ये काफी अच्छा फीचर इस फोन में इस बार दिया गया है, तो इसका आप यहाँ पर कभी भी जानना चाहते हैं, कभी भी अपने फोन का बैटरी हेल्थ, तो आके आप चेक कर सकते हैं। इस फोन में आपको डार्क मोड का सपोर्ट मिल जाता है। जैसे कि आप चाहते हो इस फोन को लिए डार्क मोड के लिए यूज करना, तो आपको फोन की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे कुछ सेटिंग वगैरह भी कर लेना है। तो फोन की सेटिंग में जाने के बाद आपको brightness, display and brightness option पर क्लिक करना होगा, देखने को मिलेगा डार्क मोड। वैसे तो आप यहाँ क्लिक करके डार्क इसको सेट कर सकते हो एंड यहाँ पे आपको डार्क मोड सेटिंग मिल जाएगी। इस पर क्लिक करके आप डार्क मोड किस यहाँ पे कंडीशन में रखना चाहते हैं, तीन अलग अलग कंडीशन देखने को मिलेगी, इनको आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करके रख सकते हो। तो जो भी जिस हिसाब का आपको चाहिए, ज़्यादा डार्क चाहिए तो यहाँ क्लिक करके रखिए, मीडियम चाहिए तो यहाँ क्लिक कर सकते हैं एंड जनरल चाहिए तो यहाँ क्लिक करके आप रख सकते हो। तो जितना आपको डार्क करना है अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप ये भी सेलेक्ट कर सकते हो डार्क मोड आपको किस समय ऑन होना चाहिए। तो शेड्यूलेड पर क्लिक करके आपको ये ऑन करना होगा। अगर सनसेट टू सनराइज के लिए सेलेक्ट करते हैं तो नाइट में ऑटोमेटिकली ये लग जाया करेगा और दिन होते ही ऑटोमेटिकली ये हट जाएगा। इसके अलावा आप कस्टम पर क्लिक करके अपने हिसाब से टाइमर सेट कर सकते हो, किस समय आपका ऑन होना चाहिए और किस समय बंद होना चाहिए। इसके अलावा इस फोन में आपको आई कंफर्ट का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिसको यूज करने के लिए आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा आई कंफर्ट। इस पर क्लिक करके आप इस फीचर को ऑन करके रखिए। आप अपने फोन को कभी भी नाइट में ज़्यादा यूज करते हैं तो आपको आई कंफर्ट का यूज जरूर से करना चाहिए। इससे क्या होगा, आपकी आंखों के लिए कोई भी आपको साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा ज़्यादा यूज करते हैं अगर आप नाइट में फोन के लिए। तो आपको ये भी सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, चाहे तो इसको भी आप शेड्यूल पे सेट कर सकते हैं, जिसके लिए शेड्यूल पर क्लिक करके आप इसको ऑन कर लीजिए। तो यहाँ पे आप टाइमर सेलेक्ट कर सकते हैं, किस समय ऑन होना चाहिए, किस समय ये बंद होना चाहिए। तो ये काफी अच्छे फीचर मिल जाएंगे, आप अपने हिसाब से शेड्यूल पर रखकर इनका यूज कर सकते हैं। इस फोन में आपको ऐप लॉक का भी सपोर्ट मिल जाता है। इस फोन में ऐप को लॉक करने के लिए फोन की सेटिंग में जाना होगा, यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना होगा। यहाँ देखने को मिलेगा प्राइवेसी, इस ऑप्शन पर क्लिक करके प्राइवेसी पर क्लिक कीजिए। ऐप लॉक सेट करने के लिए आप ऐप लॉक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग पर क्लिक करना होगा। सेटिंग पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे ये देखने को मिल जाएगा। इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे सेटिंग पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा छह अंक का पासवर्ड सेट करने के लिए। चाहे तो चार अंक आप लगा सकते हैं, चार से अधिक चाहते हैं सोलह अंक तक का वो भी सेट कर सकते हैं, चाहे तो पैटर्न लॉक भी आप सेट कर सकते हैं, जिसके लिए आप use a different password type पहले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अब अलग अलग ऑप्शन मिलेंगे, जिस ऑप्शन के लिए आप, आप सेलेक्ट करते हो वही आपको सेलेक्ट करना है और अपना प्राइवेसी लॉक डाल देना है। डालने के बाद आपके सामने सिक्योरिटी क्वेश्चन आएगा जिसमें नाम वगैरह आप सेट कर सकते हैं। इस आइकन पर क्लिक कर देंगे तो ये आपका लॉक हो जाता है। आप किसी भी ऐप्स को लॉक करने के लिए यहाँ क्लिक कर लीजिए, ये लॉक हो जाएंगे। इनको चेक करने के लिए किस किस ऐप्स को हमने लॉक किया तो लॉकेट पर क्लिक करके हम जान भी सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप ये भी सेटिंग कर सकते हैं, जितने बार क्लोज करके ऐप्स को ओपन करेंगे हर बार लॉक आए तो आप वो सेटिंग करने के लिए सेटिंग आइकन पर क्लिक कीजिए।
इस ऑप्शन पर जाने के बाद एग्जिट दी ऐप के लिए सेलेक्ट करके रखिए। तो जितनी बार क्लोज करके ऐप्स को ओपन करेंगे हर बार ऐप लॉक आना शुरू हो जाएगा। इस फोन में आप ऐप्स को भी हाइड कर सकते हो, जिसके लिए हाइड ऐप्स पर यहीं पर आके आपको क्लिक करना होगा। जो भी प्राइवेसी लॉक आपने बनाया था वो आप डाल दीजिए। अब किसी भी ऐप्स को हाइड करने के लिए इस तरह से उस पर क्लिक करना होगा। सेटिंग ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो एक एक्सेस कोड आप बना सकते हो। जो भी आपने हाइड किए हुए हैं ऐप्स उनको चलाने के लिए कोड डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे वही कोड आप बना सकते हो, जो भी आपको बनाना है बनाइए। पहले हैश टाइप कीजिए, बाद में भी हैश टाइप करना है। इस आइकन पर क्लिक करके आप यहाँ पे डन कर लीजिए। अब ये आपके हाइड हो जाएंगे ऐप्स कुछ इस तरह से, जो भी आपने यहाँ पे सेलेक्ट किए हुए हैं। एंड यहाँ पे हाइड ऐप्स को भी चेक कर सकते हैं। हिडन पर क्लिक करने के बाद जो हाइड किए हैं वो देखने आप मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे इनको एक्सेस करने के लिए जो डायलर रहेगा इसको आप ओपन कीजिए। इस डायलर में आपको वही कोड डालना है जो आपने बनाया था। बनाने के बाद जैसे हैश टाइप करते हैं आपके हिडन ऐप्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इस फोन की वाईफाई और अपनी हॉटस्पॉट आप एक साथ यूज कर सकते हो। जैसे कि आप किसी वाईफाई से कनेक्टेड हैं और उसका पासवर्ड नहीं बताना चाहते हैं तो अपनी हॉटस्पॉट का पासवर्ड बता दीजिए, अपने हॉटस्पॉट को ऑन कर दीजिए, तो इसका नेट आप इसकी जगह शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे ये काफी अच्छा फीचर मिल जाएगा, आप यहाँ पे बहुत अच्छे से इसको सेट कर सकते हैं। इस फोन में आपको do not disturb भी देखने को मिल जाता है, जिसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। जैसे कि आप चाहते हैं किसी समय आपकी कॉल नहीं आना चाहिए, किस नंबर की किस तरह की आनी चाहिए, तो आप यहाँ do not disturb के लिए प्रेस एंड होल्ड करके रखिए। आप do not disturb को ऑन करेंगे, यहाँ पे आप टाइमर सेट कर सकते हैं और इसके अलावा मोर पर क्लिक करके आप और भी सेटिंग कर सकते हैं। जैसे कि आप चाहते हैं किस पीपल की आपकी कॉल आना चाहिए तो यहाँ फेवरेट नंबर हैं इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट में जो भी आपके कॉन्टैक्ट रहेंगे उनकी केवल कॉल आती रहेगी। अगर आपके नंबर सेव नहीं है तो उनकी नहीं आएगी। अगर आप कॉन्टैक्ट पर क्लिक करेंगे और फेवरेट करके रखे होंगे तो केवल उन नंबर की कॉल आएगी जो आपने फेवरेट करके रखे होंगे, बाकी कॉल तो आएगी बट आपको पता नहीं चलेगा। किस ऐप से आपको नोटिफिकेशन आना चाहिए वो भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आपका रिंग कितनी बार होना है, रिपीटेड रिंग तीन बार रिंग होना, होने के बाद अगर कॉल दिखनी चाहिए तो आप इस फीचर को ऑन करके उसको भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है म्यूट मीडिया का फीचर, इसको ऑन कर देंगे तो आपकी जो मीडिया वॉल्यूम है वो म्यूट हो जाएगी। तो इस तरह से इसको आप सेट कर सकते हो। एंड यहाँ पे शेड्यूल करना है तो ये ऑप्शन आपको मैंने बता ही दिया था, इसको आप शेड्यूल पर भी रख सकते हो। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ यूनिक फीचर जिनके बारे में इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक।